आज हम लोग आपस में लेन देन के लिए मुद्रा यानी करेंसी का इस्तेमाल करते हैं। हर देश की अपनी एक करेंसी होती है, जैसे भारत में रुपया, यूएसए में डॉलर, यूरोप में यूरो। हर देश की करेंसी को उस देश की सरकार कंट्रोल करती है जिस देश की वो करेंसी होती है। जैसे भारत में रुपया और रुपये को कंट्रोल करती है आरबीआई यानी Reserve Bank of India. RBI जो मुद्रा देती है उस मुद्रा में एक वैल्यू होती है। करेंसी एक प्रोमिसरी नोट होता है जो उस ट्रांजैक्शन को एक्सेप्ट करने के लिए यूज होती है, जो भी प्रोडक्ट या सर्विस आप खरीदना चाहते हैं। जैसे आपने देखा होगा नोट पर लिखा होता है कि मैं धारक को इतने रुपए अदा करने का वचन देता हूं। मतलब ये एक तरह से प्रॉमिस है कि आप इतनी मनी की वैल्यू की कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु या सर्विस खरीद सकते हैं, ले सकते हैं। वैसे ही digital Currency को आरबीआई बैंक द्वारा कंट्रोल करता है। आप जो भी पैसा बैंक में डिपॉजिट करते हैं वो आपके खाते में एक डिजिटल डिजिट शो करता है और जब भी आपको ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो आपके अकाउंट से डेबिट और किसी के अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। मतलब डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी सेंट्रलाइज्ड बैंकिंग सिस्टम के through trace and track and record किया जाता है। बैंक द्वारा कंट्रोल digital Currency को आप कभी भी फिजिकल मनी में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब उस डिजिट को आप कैश कर सकते हैं और मनी के रूप में अपने हाथ में ले सकते हैं। ठीक इसी तरह से cryptocurrency एक digital Currency होती है, लेकिन ये करेंसी ब्लॉकचेन के एल्गोरिदम से बनी होती है और इस पर किसी भी देश की सरकार का कोई कंट्रोल नहीं होता। ये एक डिसेंट्रलाइज्ड मनी होती है। cryptocurrency में क्रिप्टोग्राफी यानी इनक्रिप्टेड सिक्योरिटी सिस्टम का यूज होता है। फर्क सिर्फ इतना होता है कि cryptocurrency को नोट या सिक्कों की तरह से फिजिकल रूप में देखा या छुआ नहीं जा सकता। ये आपके डिजिटल वॉलेट में रहती है और इसका यूज केवल डिजिटल ट्रांजैक्शन करने के लिए होता है। 2008 में satoshi nakamoto नाम के एक व्यक्ति ने ब्लॉकचेन के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके एक करेंसी को डेवलप किया, जिस करेंसी का नाम है bitcoin. लेकिन satoshi nakamoto कौन है ये कोई नहीं जानता। आप मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें। आज मैं आपको बताऊंगा कि satoshi nakamoto कौन है। satoshi nakamoto ने जब इस करेंसी को बनाया तो इस तरह से इनक्रिप्ट किया कि केवल 21 मिलियन bitcoin ही बनाए जा सकते हैं। आज 5000 से ज़्यादा cryptocurrency चलन में है, लेकिन bitcoin, Ethereum, Libra, Dogecoin ये वो करेंसी हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं। cryptocurrency को किसी भी देश की सरकार कंट्रोल नहीं करती और ना ही cryptocurrency ट्रेडिशनल बैंकिंग सिस्टम को फॉलो करती है। आज दुनिया के कई देश जैसे USA, Japan, Spain, Romania bitcoin में शॉपिंग, ट्रेडिंग, ट्रैवलिंग, एक्सचेंज और इन्वेस्टिंग को एक्सेप्ट करते हैं। आरबीआई ने 5 अप्रैल 2018 को एक सर्कुलर जारी किया और उस सर्कुलर में सभी बैंक को एक इंस्ट्रक्शन दिया कि जो भी आइडेंटिटी cryptocurrency में ट्रेड, डील या ट्रांजैक्शन करती हैं उनको बैंकिंग सर्विसेज ना दी जाए। मतलब उनके द्वारा की गई ट्रांजैक्शंस को बैंक के द्वारा कन्वर्ट या ट्रांसफर ना किया जाए। मार्च 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने cryptocurrency के फेवर में एक फैसला दिया, जिसकी वजह से रिजर्व बैंक को cryptocurrency पर लगाए गए बैन को हटाना पड़ा। और जब ये बैन हटा तब से भारत में लोगों का cryptocurrency की तरफ रुझान तेजी से बढ़ने लगा, जिसकी वजह से लोग cryptocurrency को एक अच्छी इन्वेस्टमेंट के रूप में देखने लगे और उसके यूजर तेजी से बढ़ने लगे। यदि आप भी cryptocurrency में Invest करने के लिए सोच रहे हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं कि cryptocurrency के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं। उसके बाद ही आप ये डिसीज़न लें कि आपको cryptocurrency में Invest करना चाहिए या नहीं। और मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगा कि satoshi nakamoto कौन है, इसीलिए मेरे साथ इस वीडियो में ज़रूर बने रहें। तो आइए जान लेते हैं कि cryptocurrency के फ़ायदे क्या हैं। पहला फ़ायदा, cryptocurrency एक वॉलेटाइल करेंसी है, जिसकी वजह से इसकी कीमत में बहुत तेज़ी से उतार चढ़ाव होता रहता है। और जो लोग इन्वेस्टमेंट की पावर को जानते हैं और रिस्क लेने के लिए तैयार होते हैं वो इसका इस्तेमाल इन्वेस्टिंग के लिए करते हैं और पैसा बनाने के लिए करते हैं। दूसरा फ़ायदा, cryptocurrency आपके डिजिटल वॉलेट में होती है, जिसकी वजह से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और आपस में लेन देन करना बहुत आसान होता है। cryptocurrency में किसी भी देश की सरकार का कोई कंट्रोल नहीं होता, जिसकी वजह से किसी भी देश का इन्फ्लेशन या डीमोनेटाइजेशन जैसी गतिविधि का cryptocurrency पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। चौथा फायदा, cryptocurrency में लगी हुई आपकी कैपिटल कंट्रोल्ड ना होने के कारण आप पूरे विश्व में किसी भी देश में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और आपका ट्रांजैक्शन शुल्क भी ना के बराबर होता है। और पांचवा फायदा, ट्रांजैक्शन लेने और देने वाले व्यक्ति के बीच होती है, इसीलिए आपकी ट्रांजैक्शन को किसी भी तरह से ट्रैक, ट्रेस या रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता, जिसकी वजह से आपकी ट्रांजैक्शन गोपनीय बनी रहती है। तो ये थे वो पांच ऐसे फायदे जिसकी वजह से लोग cryptocurrency की ओर आकर्षित होते हैं। आप जानते हैं ऐसे पांच नुकसान कि यदि आप cryptocurrency में Invest करते हैं तो क्या नुकसान हो सकता है। पहला नुकसान कि cryptocurrency की कोई फिजिकल असिस्टेंस नहीं होती, जिसकी वजह से आप उसको नोट या सिक्कों के रूप में कन्वर्ट नहीं कर सकते। दूसरा नुकसान, गवर्नमेंट कंट्रोल्ड ना होने के कारण इसकी कीमत बहुत तेज़ी से घटती बढ़ती है, जिसकी वजह से इसमें यदि आप निवेश करते हैं तो आपका रिस्क बहुत बड़ा होता है। कई बार तो इसकी कीमत आसमान छू जाती है और कई बार इसकी कीमत बहुत तेज़ी से नीचे आ जाती है। इसका मतलब इसमें निवेश करने में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। और यदि किसी देश की सरकार ने इसको इलीगल घोषित कर दिया तो उस समय पर वो रिस्क 100% भी हो सकता है।
तीसरा नुकसान कि bitcoin इंडिया में लीगल तो है, लेकिन सरकार इसको रिकॉग्नाइज नहीं करती, जिसकी वजह से ये नहीं पता कि कौन सी गवर्नमेंट किस तरह का रूल एंड रेगुलेशन bitcoin के ऊपर लेकर आए। मतलब भविष्य में इसका क्या होगा इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। चौथा नुकसान, ट्रांजैक्शन गलत हो जाने पर उसे ठीक नहीं किया जा सकता और यदि एक बार ट्रांजैक्शन गलत हो जाए तो उसको वापस भी नहीं लिया जा सकता, आपको बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। और पांचवा सबसे बड़ा नुकसान, आपकी डिजिटल वॉलेट का यदि पासवर्ड गलत हो जाए और आप उसको रिकवर ना कर पाएँ तो आपकी सारी की सारी digital Currency क्रैश हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, आप उसको बाय लॉज वापस रिकवर नहीं कर सकते। और एक एक्स्ट्रा नुकसान मैं आपको और बताता हूँ digital Currency का, वो है कि भारत जैसे देश में लोग ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, जैसे FD, gold, property, shares, bonds या पॉलिसीज़, इसमें निवेश करना ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसे में आपको ट्रांजैक्शन करने के लिए और अपनी digital Currency को कन्वर्ट करने के लिए, अपनी cryptocurrency को एनकैश करने के लिए ऐसे व्यक्ति को ढूंढना होता है जो इसको आपकी इंडियन करेंसी में कन्वर्ट कर दे, जिसकी वजह से कई बार ये ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब समझते हैं कि bitcoin की ट्रांजैक्शन कैसे होती है। जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ bitcoin की ट्रांजैक्शन करता है तो थर्ड पार्टी की ज़रूरत पड़ती है, मतलब माइनर्स की ज़रूरत पड़ती है। बहुत सारे माइनर अपने सुपर कंप्यूटर्स के साथ bitcoin की माइनिंग करते हैं। मतलब जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ ट्रांजैक्शन करता है तो उसकी ट्रांजैक्शन को कंट्रोल और सक्सेस करने के लिए बहुत सारे सुपर कंप्यूटर्स लगे होते हैं, और जो सुपर कंप्यूटर उस एल्गोरिदम को सॉल्व करके उस ट्रांजैक्शन को सक्सेसफुल करता है, उस ट्रांजैक्शन के बदले उसको कुछ bitcoin जनरेट होते हैं जो उसकी एक इनकम होती है। ये सभी सुपर कंप्यूटर्स थर्ड पार्टी के रूप में उस एल्गोरिदम को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और जो सबसे पहले सक्सेस होता है वो ट्रांजैक्शन उन सभी सुपर कंप्यूटर्स में सेव हो जाती है। मतलब इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरह या आरबीआई की तरह कोई एक सेंट्रल पावर नहीं होती जिसके पास ये सारी ट्रांजैक्शन सेव होती हैं। ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन सभी सुपर कंप्यूटर्स में सेव हो जाती हैं। और जैसा कि satoshi nakamoto ने बताया कि bitcoin को केवल 21 मिलियन तक ही माइन किया जा सकता है, तो इसीलिए इसकी जो सप्लाई है वो लिमिटेड है, जिसकी वजह से डिमांड के हिसाब से इसकी कीमत तय होती है, जो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अब मैं आपको बताता हूं कि satoshi nakamoto कौन है। ऐसी बहुत सारी अफवाहें हैं जिसमें कहा जाता है कि satoshi nakamoto नाम के व्यक्ति का आज तक पता ही नहीं चल पाया है, और कुछ ऐसी भी अफवाहें हैं जिसमें कहा जाता है कि satoshi nakamoto नाम का व्यक्ति है ही नहीं, और इस बात को भी नकारा नहीं जा सकता। ये कहा जाता है कि satoshi nakamoto कोई व्यक्ति नहीं, ये कंपनीज का जॉइंट वेंचर है। सैमसंग, तोशिबा, नोकिया और मोटोरोला, इन चारों कंपनी के जॉइंट वेंचर को satoshi nakamoto कहते हैं, जो कि एक कंपनी है। ये भी कहाँ तक सच है, ये भी आज एक रहस्य बना हुआ है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि satoshi nakamoto कौन है। फ्रेंड्स, यदि आप अपनी कैपिटल को सेफ बनाकर इन्वेस्टिंग को सीखना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट है कि आप cryptocurrency की जगह शेयर मार्केट में Invest करें, क्योंकि शेयर मार्केट को भारत में बहुत अधिक कंट्रोल किया जा सकता है, जिसकी वजह से आपके पैसे डूबने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। लेकिन ज़रूरत है सही स्ट्रेटेजी और सही नॉलेज की। आप लोगों के लिए मैंने एक सीरीज शुरू की है स्टॉक मार्केट मिलेनियर, जिसमें बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से किस स्ट्रेटेजी को अपनाकर, किस तरह से फंडामेंटल को स्टडी करके और किस तरह से एनालाइज करके लॉन्ग टर्म के लिए Invest किया जाए, ताकि आप अपनी इन्वेस्टमेंट को तेज़ी से ग्रो कर पाएँ। फ्रेंड्स, मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं कि आप किस विषय पर वीडियो मुझसे चाहते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।